दोस्तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी आप थोड़ी सी मदद कर दो फिर वो पीछा ही नहीं छोड़ते तुमारे पीछे ही पड़ जाते हैं ऐसे मुन के लिए एक बड़ी अच्छी कावत कही जाती है कि उंगली पकड़ कर पहुचा पकड़ना ये व्यक्ती उंगली पकड़ाई थी अब ये पहुचा पकड़ने कोसित कर रहा है इसी कावत को अंग्रेजी में कहते हैं एक इंच किसी के लिए दे दी जगए एल का मतलब होता है छे हाथ की लंबाई या चोड़ाई को एल कहते हैं एक इंच दे दिया तो वो छे हाथ की जगए को घेर करके मारेगा और हिंदी में कहते हैं उंगली पकड़ कर पहुचा पकड़ना यानि थोड़ी सी मदद कर दो फिर वो कुछ लोग समझ लेते हैं कि ये तो बेवगूप आदमी है और पीशे ही पड़ जाते हैं फिर वो तुम्हारा पीचा नहीं चोड़ते हैं कि और मदद दो और मदद दो और मदद दो तो अब ऐसे लोगों के बारे में तो ये कहबत ही बनती है उंगली पकड़ कर पहुचा पकड़ना गेव एन इंच एंड ही विल टेक एन एल तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें दोस्तों साथ शियर करें मेरे चैनल आप नई हो तो इसे सब्सक्राब करके बेल आइकन ओन करें थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो